नमस्ते दोस्तों, Geetanjali ki duniya में खूब खूब स्वागत है आपका। आज Fresh pineapple का Squash बनाएंगे। ये देखिए pineapple है, अच्छा पका हुआ है, छोटा सा था। देखिए इसकी आंखें निकाल दी, बिल्कुल साफ़ है। और बीच का हिस्सा भी काट दिया, जो गोल रिंग सा दिख रहा है ये काट दिया। और जितना जिस बर्तन से pineapple उसी से चीनी नापेंगे। और ये देखिए सिट्रिक एसिड है, ये देखिए एक चौथाई चम्मच। और कलर ऑप्शनल है, आप डालना चाहें येलो कलर, पीला रंग बहुत थोड़ा सा पड़ेगा, एक चौथाई चुटकी। तो ये देखिए पीला रंग है, ये देखिए इसमें तो ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन वैसे देखिए अभी डालेंगे कटोरी में तो ये बहुत थोड़ा दिखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ब्लेंडर में ये इन pineapple को पीसेस को डाल देंगे। अगर pineapple पका होता है तो इसका बहुत बढ़िया Squash बनता है, और अगर थोड़ा कच्चा है तो उसमें खट्टापन ज़्यादा होता है, तो आप सिट्रिक एसिड कम कर दीजिए। और एक ग्लास पानी डालेंगे और इसको बहुत महीन पीस लेंगे। अब पिस गया है। अब देखिए इसमें फूल के ऊपर, कटोरे के ऊपर छन्नी रख के ऐसे छान लेंगे। आप कपड़े से भी छान सकते हैं, कैसे भी छान लें, प्लास्टिक वाली छन्नी से, जो आपके पास हो आप उससे छान लें। गैस जला दी है, भगोना चढ़ा दिया और उसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। और ये चीनी, अगर आप इसको कप से नापते हैं तो ये दो कप चीनी है। और इसको बस घुल जाने देंगे इस चीनी को। देखिए चीनी घुल गई है, बस खाली घुल जाए। अब इसमें जो जूस बनाया है वो डाल देंगे इसमें। ये देखिए।
जूस डालने के बाद धीमे धीमे चलाते रहेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखेंगे। मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे और जब इसका फेना निकलने लगेगा, तेज़ गैस पे जल्दी निकल फेना होगा तो उसको निकालते जाएँगे। देखिए अभी नहीं हुआ, ये देखिए खोलने लगा और इसके फेने को बाहर निकालते जाएँगे। कोशिश करें जितना निकल आए, क्योंकि ये बार बार हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर आप सिट्रिक एसिड डाल देंगे और फूड कलर ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालें। देखिए मैंने बहुत थोड़ा सा डाला है और इसको मिला लेंगे। थोड़ा सा बोल में कटोरी में लगा है, उसको घोल के डाल दे रहे। अब इसको 10 मिनट ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर ऐसे खोलने देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी अभी देखिए। और 10 मिनट के बाद गैस बंद करके इसको एक से डेढ़ घंटे के लिए ठंडा होने रख देंगे। गैस बंद कर दिया, अब इसको एक से डेढ़ घंटा ठंडा होने रख देंगे। देखिए ठंडा हो गया अब डेढ़ घंटे बाद। अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए थिक हो गया है, गाढ़ा हो गया है। अब इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप जिसमें डालना चाहें, बॉटल में, बोल में, जिसमें भी डालना चाहें। अभी इसमें डाल रहे हैं, बाद में बॉटल में पलट लेंगे। तो ये देखिए तैयार है बिल्कुल। चलिए सर्व करते हैं। दोस्तों, इस Squash बनाने में अगर चीनी नहीं डालते हैं, अगर चीनी ऊपर से डालनी पड़े तो सारा टेस्ट चला जाता है। तो आप बस ग्लास में आइस क्यूब्स डालिए और उसके ऊपर से Squash डाल दीजिए और पानी डाल दीजिए। इसलिए उसमें इतनी चीनी डाली जाती कि बाद में ना मिलानी पड़े। देखिए अब पानी मिला के थोड़ा थोड़ा सा Squash ऊपर डाल देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको प्रोसेस पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बनाइए, पीजिए और कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए। कम आपके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार है। चलिए फिर मिलते हैं Geetanjali ki duniya में किसी नई चीज़ के साथ। नमस्ते।